आप देख सकते हो स्रीराम ओटो एजन्सी वियारा आप कभी भी आके पर्चेस कर सकते हो कब-कब ओपन रहता है श्रीराम ओटो एजन्सी बंद रहती है और पूरे 6 डे के लिए ओपन रहती है जो अर्जन डिलिवरी चाहिए संडे बे तो मिल सकती है इसी कोई बात नहीं एक बार फॉन करके आप आ सकते हो एक बार फॉन करके आप आ सकते हो कि आप कि एनेस वान ट्वेंटिफाइव गाइस यह बेसिक्स है इसमें डियल चैनल एबीएज नहीं है कि एबीएज ही नहीं क्योंकि 125 यह प्राइज में 96,000 के करीब मिल जाएगी नेकट प्राइज है इसके आपको एवरेज शिक्स्टी से सेवन्टी तक दे देगी ज्यादा प्राइज नहीं है इसके एंड लुक भी इसका बहुत अच्छा है इसके विल देख सकते हैं कि फ्रांट साइट इसकी डिस ब्रेक दी गई है एब यह नहीं है लेकिन फिर इसमें सी ब्याइस एविलेबल है सो कि फ्रांट साइट से देख सकते हैं कि यह सी लुक है इस काड़ी हम आपको स्टार्ट करके दिखाते हैं इसका साउंड भी बहुत बढ़िया है इस देख लिए आपने अब दिखाते हैं आरे स्टोहंड़ड भी एस सिक्स तो साउंड पैंटी वन मॉडल आपको एड्यूएल चनल लेविस मिल जाएगा आप इसके में देख सकते हैं कितने बढ़िया लग रहे हैं इसकी टॉप स्पीड है गाइस इसकी टॉप स्पीड है 150 से 160 तक की है आपको इसका डिस्प्लेय दिखा चाथ है यहां पे नीट्रल बैटरी एंड ओईल लिख का भी सिंबल दिया गया है यहां पे डिजिटल वाला डिस्प्लेय है लेकिन जो स्पीड का एंड आर्पीम का वो मीटर में दिखाई दे रहा है तो वेसे भी मस लग रहा है इसके मेरा लग रहे है गाइस पर देख सकते हो यह श्यक्ता है पर दो गाइस और अबड़े टापको प्राइज में वेसे भी तूहंड़ेट शीजेंड ब्लेट चैनल ABS सिस्टम है तो आपको 150 के संथिंग असपास मिल जाएगी एंड वहां पर नस भी बहुत बढ़िया गाड़ी है लुक में भी बहुत अच्छी है 125cc अब सभी के सभी बाइक BS6 से आते हैं तो आपको साउंड भी सुना दिया बहुत अच्छी बाइक है जिसको भी प्राइज में थोड़ा प्रोब्लेम आ रहा है तो वह एंस ले सकते हैं बहुत बढ़िया गाड़ी है यह गाइस सीरियसली अब आरेस भी बहुत बहुत गाड़ी निकली है इसका इस पैंट को देख सकते हैं आप डामेनर फॉर हंड़ेट दिखाने जा रहा है अब देख सकते हो इसका डिजिटल डिस्प्ले है इसमें न्योट्रल का दिखाएगा आपको जब स्टार्ट करेंगे किलोमेटर का स्प कितना किलोमेटर बाइक रॉन करी है वह भी देखा देगा यहां पे आप देख सकते हो कितने मस्ट लाइट सेट की गई है आप एला थी जाओ ते यहां गाइस 13 लीटर की टैंक है इसमें एंड वल साइलेंस और जोइंट है इसमें एंड आपको यह भी डूल चैनल ABS सिस्ट आपको यहां पे हेलो जोन लाइट मिल जाएगी जो बहुत ही बढ़िया है मोस्ट बाइक में नहीं आती है जाइस आप इसका साउंड सुन सकते हो क्यों साउंड है गाइस एक नंपर गाड़ी है इसकी प्राइज गाइस आपको तक्रीबन तू लक्स के आपस्पास मिल जाएगी यहां पे कलर और एविलेबल है ग्रीन है ग्रेय है एंड रेड है रेड में गाइस डॉमिनार 250 आ चुकी है जो डॉमिनार का पसंद करते हैं जो तू लक्स तक नहीं जा सकते तो इसकी प्राइस कितनी है गाइस एक शोरूम इसकी प्राइस 170 तक है 171 तक है तो तू फिप्टी सीची की बाइक डॉमिनार आ चुकी है आप पर्चेस कर सकते हो वियारा श्रीराम बजाज एजनसी आप यहां से आके डॉमिनार भी मिल जाएगी आपको यहां पे एवेंजर भी है एंड आरेस है एनस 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 वान प्रेंटीफाव भी है तो गाइस आ वह भी आपको मिल जाएगी यहां पे ड्यूक वान ट्वेंटीफाइव है इसका सबसे अच्छा पार्ट मेरे को यह लगता है इसके विल एक नंबर है गाइस हम ड्यूक चालू करके देखते हैं यह देखो यहां पे डिजिटल डिस्प्ले दी गई है न्यूट्रल है एंज फ्रांट साइट एबेस सिस्टम है एंड देख साइड भी ड्यूल चैनल एबेस सिस्टम है हम स्टार्ट करके देखते हैं गाइस अब देख सकते हो इसका साउंड मुझे अच्छा नहीं लगा लेकिन फिर भी एक सो पच्छीश इसी है चलेगा एंड यहां पे है 200 ड्यूक आप इसका पोस्टर देख सकते हो मुझे दा गाइस इसके विली बहुत ज्यादा पसंद है यहां खतरनाक विल है इसके यहां पे लेडी लाइट है एंड हमारे आरेस में एंड केटियम में पीछे बेटने वाले को ज्यादा कंफड़ेवल फिल नहीं होता जब और स्पीड पे होते हैं पीछे पकड़ने के लिए अच्छे जगा नहीं है लेकिन यह ड्यूक में बहुत ही अच्छी जगा है यहां पे एन्स वान सिक्स्टी है रेड कलर है और इसमें और कलर एवलेबल होगे न यह भी ड्यूल चैनल एविस सिस्टम है और यहां पे ग्रे कलर है ग्रे ब्लेक बोल सकते हो ब्लेक अन्वाइट में वहां पे रेड अन्वाइट है और गाइस यहां पे 125 सिसी ब्लू में कितनी बड़िया लग रही है मैं तो यह बोलता हूं गैस जो लोग भी है एंड प्राइज में भी आपको थोड़ा कम मिल जाएगा जितना आरेस एंड एनेस टूहंड्रेट की प्राइज है संथिंग वन लग के असपास मिल जाएगा आपको ओके गाइस सो आपको हमने बहुत ही कम प्राइज वाली भी बाइक दिखा दी है